कभी कभी लोगों के मन में प्रश्ण आता है यह हिंदू कौन मान वर्मोन भागवजी ने इस विश्य को भी इस पष्ट करने की कोशिस अपने उन व्याख्यानों में की है जो पस्चिमी जगत से जो बिन्दे बिन परकार से रिलीजन्स की परिवाशाएं आई उसी अधियों यह है वह यह से हिंदु समाज हिंदु हे लिजन में तो सकते होए रिलीजन्स है यह एसा प्लेट फोर्म है जिसके उपर हजारों डिलिजन्सारों मत हजाडों पंध हजारों सम्परदायं खड़े होसकते रहे करके फ़लेठ फ्र फोर्मा कौन हिंदू है कौन हिंदू नहीं है यह कहना भी कठिन है यह हिंदु तो उसके शील से उसके आचार से उसके विचार से उसके जीवन की शैली से यह ते होगा पूजा पद्धती से हिंदु तो या हिंदू यह ते नहीं होता और हजारों प्रकार की पूजा करने वाले यह एक भी प्रकार की पूजा ना करने वाले यह हिंदू हो सकते हैं और हिंदु तो को या हिंदू को जन्म देने वाला कौन है यह कहना कठिन है नहीं बता सकते हैं उदानर के लिए हम कहें साइंस का जन्म किस ने किया साइंस किस ने पैदा किया कहना तो कुटिन है साइंस किस ने पैदा किया इसे पहले कोई व्यक्ति रहे होंगे, जोनने अगनी के आविशकार किया, कुछ रहे होंगे, जोने सिध्धान्त दिये मशीने बनाई, धीरे दिरे विज्ञान आगे बढा, हजारों हजारों लाघों लोगों के कंट्रिबुशन से विज्ञान बढ़ा है, विज्ञान एक ऐसा हो गया, लाखों लोगों का योगदान है, हिंदु तो ऐसे ही बढ़ा है, किसी एक व्यक्ति ने हिंदु तो खड़ा कर दिया, ऐसा नहीं है, हजारों हजारों लोगों के निरंतर प्रयत्मों से, उनके कंट्रिबुशन से कोई वी आकर के अपना कंट्रीमीशन देता है कभी इसमें कंट्रीमीशन देने के लिए शंकर अचारे आते कभी राषीम लिभी उत्र समय कोई व्यक्ति मानव्य र gloss कर दोना करते हुआ कुछ कारे करता है वो कहीं ने कहीं हिंदु तुमें एक योगदान कर देता है